दो बार ऐसा ही कर चुके अगर तीसरी बार भी अपने दमाद को मुख्या बनाने की सोचेंगे तो अगर सोच लिया तो तुम खुदी देख ले ना पहले जैसा मजबूत सपोर्ट अब नहीं रहा अगर हमने भी दबाव डाल दिया तो घंटा कुछ नहीं होगा आज भी पार्टी उनके इशारे पर ही चलो अभी जिसको जो बोलना है बोलने है वो जो सोचते हैं वही पॉलिटिक्स है वो जो बोलते हैं वही कानून है केरला सरकार इस एक्वल टू अच्छुतम नायर माहुदर हमें वह किताब मिल गई है यह लीजे यह तो नहीं बोलोगे कि इसके जरीय सोने की तसकरी कर रहा हूँ यह किताब इंडिया में बैन है दस सैटैनिक वर्सिस कहां से ढूड निकाला जब मैं शिकाग हो गया था अपने दोस के पास काम के लिए रिपोर्टर जी अच्छी किताब है सीयम मुद्दे को लेकर कौन बहतर है इसके पीछे सुत्तरधार कौन है पहले ये खबर चाप कर दो भला आप लोगों से बहतर हेडलाइन बना कौन सकता है अब इतना भी जादा मज जुको ना है आखिर कब तक लोगों के सामने जुकोगे जुकने का परिणाम कुमार भाई जैसे इमानदार नेता जहल चुके है सीना ताम कर खड़े रहा हूँ ये वारा कमनेस्ट अच्छिए कर खड़े उन्याँ झायाँ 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 लुझारोग फॉझारोग जिन मुझारे गफॉझारे बुझारे प् cose एधॉझारे नग थाजय हम एफ оч़ usबप्से, जिए फaking therefore हो है कि इस भुझारे प्सक्थारे पने इसकाने कई के झाम tutti एह कई तुम बताओ रूम तुम्हें आज ही रूम खाली करना होगा समझ में नहीं आया क्या तुम्हारे दोनों रूममेट्स को पुलिस वाले अभी अभी उठा कर ले गया वह योग्की तुम्हारे दोनों फ्रेंट्स इंजिनेरिंग की पढ़ाई के नाम पर बॉब दयार करहे थे पॉब सर बॉब ? अज़र नोगा नोगा लेकिन तुम उनकी यहां आकर तुम्हें भी उठा कर ले जाएंगे Sir, I don't know who they are. I'm only staying with them. That's all I know. I'm telling you for your patience. Just leave here. Hey, go! I don't know who they are. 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 I don't know. I don't know who they are. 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 कोने केरला पॉलिटिक्स का ये मुख्य किरदार है इसमें किसका नाम हो सकता है एंपी के कॉर्टर में दिखना ठीक नहीं है मुख्य दिन एंपी साब अंदर नहीं है क्या आप एकने रुट रुगी है ठीक है तो फिर अब मैं फोन करूंगा है सीडियाफ पे मुख्य मंत्री का दावेदार कौन हो सकता है दिखमरम जी आप बोलो मेरे खयाल से तो एक ही सियम है अब आज के राजनीती के हिसाब से सच कहो तो जोसफ ही दावेदार हो सकता है एई यही बात तो नौर्थ के लोग भी चर्चा कर रहे हैं पहली बार इस बारे में चर्चा हुई तब हमारी उम्मीद कुछ और थी बाद में तो जैसे सारी उम्मीद पर पानी फिर गया ध्यान से सुनो हरीश मेरे ख्याल से तीन नाम की संभावना है एक है मडाई माधवन कनूर जिले में आज तक मुख्यमंत्री बनने के लिए इस तरह इंतजार किसी नहीं किया होगा दूसरा है स्टीफन पाइपर अच्छा पड़ा लिखा है बहुत जानकार है और खून भी ने आए और तीसरा है पवित्रा पिछली बार की बुरी हार को देखते हूँ उसके पास है एक बहुत ही अच्छा सिंपती स्कोर वो इस लिस्ट में हो सकता है और तो और कंपों में रहने वाला वो बुढ़ा भी अपनी बारी का इंतिजार कर रहा है फैस्ता लेने से पहले अगर एक बार उसका भी इससे कोई फैदा नहीं है उस बुढ़े को तकलीफ होगी या दाश्ट भी ठीक नहीं है कमजोर या दास्त वालों को ऐसा पत देने से फैदा होता ही है सोच लिजिए वैसे एमटी बाबु कुछ नहीं बोले क्या समाज के पारस्परिक सवहार्थ को आच आए बिना लोग तंत्रिक लोग लोग तंत्रिक सत्ता को इस्थापित करने के लिए बिना किसी भेद भाव के बैलेट पे मुहर लगा कर अपना नेता चुनते है ध्यान है ऐसी भोली जंता से धोखा नहों यह क्या है साब साब समझाना मुश्किल है वो बस अपनी बातों से हमें कन्फ्यूज करता रहता है मैडम इस पे आपकी क्या राया है मैं इस मुद्धे पे कुछ नहीं कहना चाहती बस अपनी जिम्मेदारी पूरी कर रही हूं कोई भी ओ क्या फर्क पड़ता है तीसरे राउंड में तो हम होंगे वो भी फुल कॉंफिडेंस के साथ मननी यह सची मोहद है आप से आपकी राय किसी ने पूछी है प्यारे दोस्तों मुझे तो लग रहा है कि ऐसे हम किसी भी एक नाम पर एक पत नहीं हो पाएंगे और दिल्ली वाले बेवकूफों को समझ में आएगा कि यहाँ पर कोई ऐसा चेहरा नहीं है इसलिए मैं इस पार एक काले घोड़े को उतारने के लिए सोच रहा हूँ इसलिए मैं इन प्लैक जब देखो मूँ ठाकर चले आते हैं इनको जरावी अकल नहीं है अब जाए जाए अरे उठो ना झाओ अपसंवे से काम कर रहें उन्हें भी आराम चाहिए जाए कर दो का लिए सुनिये चाय और नाश्ता ले कराओ जरा मुझे सुकून से काम तो करने दो हमारे देश में आज तक इस तरह का मामला कभी नहीं आया अभी परिशान मत करो मुझे सौरी इसके लिए सौरी किसलिए मैं बीच में ओट नहीं सकता ना तुम जाके तयार करो हालो आप चंता मत कीचिये हम कोई रास्ता निकाल लेंगे मैं अभी आता हूँ है यह गालो जी अभी देटा आपका विजित पूरा हो गया सर नहीं कुछ का हूँ पांड़ा आप तेले फोन है अलो सेट पवित्रन सर लाइंग पर है कि अाणद्कृष्णन सर कुछ पता चला कि तू नहीं है पर कौन है पवित्रन तुम्हें याद है कि जिस तरह से बच्पन में तुम खेल में मेरा साथ देते थे उसी तरह से तुम्हें आज भी मेरा साथ देना चाहिए ताके मैं मुख्यमंत्री पत का केंडिड़ेट बन सकूँ मैं ऐसा सोचता हूँ अखिरी क्या है सर अपना दिमाग खराब करके मैं समाद सिवा के नाम पर बीच जंगल में आकर छेल रहा हूँ और आप मुझसे ऐसे बात कर रहा है जब उन्होंने मुझसे कहा था कि कोई नौजवान सीम कैंडिडेट चाहिए तो मैंने तेरा ही नाम लिख कर दिया था और ये मैंने सोच समझ कर कहा था तू भले ही मेरा यकीन न करे पर सच यही है मैं नहीं हो तो कौन है स्टीफन भाई है क्या वो भी नहीं है फिर कौन डेविड जॉन मेडिल डेविड है पता है या उससे सीम कैंडिडिट बनाने के लिए कोई तो वज़ा होनी चाहिए इस्पेशली जो दो बार सीम की कुरसी संभालने वाले अच्चुतम नायार को पोलिटिकल टक कर दे सके इसका मतलब मंच पे भाशन दे कर यहाँ वहाँ से कुछ पैसों का जुगाड कर रखा है जब पहली बार सुना तो मुझे भी अजीब लगा बट लेटर देर इस दर इसन ब्याइंड दे सिकल इस आदमी को हाई कमान ने चूस किया है कोई तो ठोस वज़े होगी उसके पीछे सालों से नमक का ऐसान मानने वाले वफादार है और उनके लिए ही लड़ते हुए जॉन मेडिल मरा था एक हिसाब से वो कम्यूनिस्ट के नेता थे उस डेविट के पिता जॉन मेडिल सर एक दुरगटना में उनकी मौत हो गई थी केरला के पॉलिटिकल हिस्ट्री में वो कोई दुरगटना ही थी या एक सोची समझी साजिश इसके दो वर्जिन है उस कार के अंदर पचीस साल का एक और इंसान था यह किसी ने नहीं जाना कि वो एक दुरगटना है या जान बुश कर उस घटना को अंजाम दिया गया है जब जान अपनी आखें बंद कर रहा है तब शायद उसकी आखें कुछ जिम्मेदार लोगों को पहचानने की कोशिश कर लेगा यह आप कैसी बाते कर रहे हैं क्या हुआ पिता के एक्सिदेंट के बाद डेविट चेंज इस साइड सरकार की तरफ अ लेफ्टिस्ट टर्निंग इंट राइट विंग गाई और इट वोग्ड बाद में होने वाले चार इलेक्शन में भी थंपिंग मेज़ॉर्टी से वो आदमी जीता बाप ने जो कमाई की थी इसने सौग उना कर दिया MP की कुर्से संभालते हुए दिल्ली के पॉलिटिक्स में इस स्टेट का कोई भी नेता ऐसा क्राउड नहीं बना पाया सिंस ही वोस फिल्थी रिच डेविड हस गॉट मनी बैकल्स और मनी मैटर्स इन डेली जॉन मेडिल सर ने जिससे शादी की वो शेड्यूल कास्ट की एक हिंदू लड़की थी लक्षमी सो डेविड वस बॉन हाफ हिंदू, हाफ क्रिश्यन और डेविड ने शादी भी की तो किससे है इडियस पार्टी के रेस्पेक्टफुल जाने माने लीडर क्रिश्ना गोपालन सर की एक लौती बेटी ब्रिंदा से डेविड के पिताजी जिस एक्सिडेंट में मारे गए थे उसी में डेविड की वाइफ ने अपने दोनों पैर गवा दिये और तब से लेकर आज तक वो वीलचेयर पर है डेविड अपनी पत्नी का ख्याल रखने में कोई कमी नहीं छोड़ता एक पत्नी होने के नाते वो भले ही उसको खुशी नहीं दे पा रही हो लेकिन डेविड कभी भी उसे इस बात का एहसास नहीं होने देता उन लोगों के बीच वो आदमे एक आईकॉन बन गया और वो उन लोगों के लिए पैसा पानी की तरह बहता है केरला में सबसे बड़ा कॉंट्रेडिक्शन इसी मुद्धे पर होता है इंडिया में तमाम सेक्यूलर संस्थान होने के बावजूद लोग जातिवाद को लेकर ही आज भी वोट मांगने जाते हैं जैम्स अच्छे हो न तुम बुली साहब तुम्हारी मदद चाहिए किस तरह की मदद चाहिए साहब बुली न तुम लोगोंने वो डेविड मेडिल के बारे में कुछ लिखा था न वो लड़की उस गंबक्त की बीवी के साथ उसकी पूरी डिटेल्स मुझे चाहिए उस दिन जो मारपीड का मामला हुआ था उसके बाद उसकी बीवी के बारे में क्या कहूं उससे उन लोगोंने कहीं कभी नहीं छोड़ा वो पूरी तरह तूट चुकी है सर दर असल मैं उसके बाहर में बात ही नहीं करना चाहता बाकिया आप जो कहेंगे मैं अपवास मत करो फोन रखो यह डेविड को ज्यादा ही लेड की बास है है ना ऐसा कौन है जिसे नहीं चाहिए सबको वो चाहिए कुछ लोगों को रास आता है और कुछ को नहीं आता मुझे तो रास आता है सिर्फ इतना ही नहीं इसके अलावा और एक रिजन है फ्रम इंसाइड इन्फोर्मेंट अभी सियम पत के लिए डेविड नाम के इस बेहुदे इंसान को जैसा मैंने पहले बोला था ही इस वेविद विमन और तुम्हें पता है कि इस मुकाम तक पहुचने के लिए डेविड ने दस सालों तक संघर्ष किया है एक पॉलिटीशन को रिफाइंड और टैक्टफुल होना चाहिए पैसा तो है इसके पास पर क्लास नहीं अरे वो एक गुंडा है कॉर्परेट गुंडा वो सराम गोर को हमारी पार्टी के हाई कमान अच्छुतम नायर उतारने वाले वो पार्टी को डुबोईगा साहब खुदी अपने पैरों पर कुलाडी मार रहे है आप क्यों इतना टेंशन ले रहे हैं अगर राजीव जी ने फैसला करी लिया है अबे भी साथ मिलके सपोर्ट करना चाहिए वो बेवकूफ है राजीव जी सुनिये मेरा बस एक ही हाई कमान है और वो है मेरा दिमाग और दिमाग क्या रहा है अभी एक ही जटके में सीडिये पार्टी मिटने वाली है वो ज्यादा तर लोकल गुंडों के साथ उट बैट करके लो ग्रेट की कमपनी चला रहा है और एसे में इसे सडक से उठा कर मुख्यमंत्री पत पे और इस एज़ दाट केन वोक अगेंस्ट हैं शुद भी 45 46 अरां 47 बट दाट केन वोक इन इस फिवर नया खून और पैसा आपसे यही हमारी पार्टी का सिंबल है वाट यू थेंक अबाउट हैं तुम पसंद करते हो डेविट को पसंद है या नहीं अभी इसका जवाब नहीं दे सकता लेकिन वो एक अच्छा हीरो मेटेरियल नहीं है और पूरी तरह से विलन भी नहीं है सच कहूं तो वो जाल मे नफसने वाली और हाथ से फिसल जाने वाली मचली है इतने सालों तक जिसका इंतिजार किया साजिश करके जाल बिचाया बस इसी मौके के लिए इसे हलके में लेना सही नहीं होगा क्योंकि उसे रोकना असान नहीं है ये पैसे दिखाकर पार्टी से पत खरीद रहा है हाई कमान इसी वज़े से कन्फ्यूस हो गया है मेरे भाई अभी भी तुम्हारा दिल नहीं मान रहा है न कल रात को मैंने भी गिंती की है तुमको मिलाकर सत्रा पार्टिया है हमारे अलाइंस में सत्रा समझ गये देविट को मैं समालूंगा उसे पहचाने में मुझे असानी होगी क्योंकि लोग मुझे भी गुंडे के रूप में जानते हैं और उसे भी बस एक ही फर्क है तुम्हें तुमारी गुंडगर्दी बनावटी है उसकी ओरिजनल है वो किसी से डरने वाला नहीं है तो मड़ाई सर आप उस कालिया के साथ हैं ठीक कह रहे हो इसमें सोचने की क्या वात है उसके साथ रहेंगे तो पार्टी में फंड की कमी नहीं होगी ठक चुका हूँ दूसरों के सामने हाथ फैला फैला कर अनन सर आपने कुछ नहीं कहा उसे आने तो दो डेविट को मैं पार्टी के लिए अच्छे से कन्वेंस कर सकती हूँ वो सिर्फ पैसों के पीछ नहीं भागता बलकि पिछले दस सालों से उन लोगों के बीच रहके उनकी मदद कर रहा है और हमें उसकी काम को इस तरह से समय चल रहा है इसकी वजय क्या है वो पता चल गई है तुम जैसा नीच इंसान ही ऐसा एटेटूड दिखा सकता है यह जो जाओ मेरे प्यारे पवित्रन बखेडा खड़ा मत करो यार लोग ऐसे हमें विखारी पाटी नहीं बोलते पैसे कम गर्मी जादा हो हला मचाकर पत् सब्सक्राइब यहां जो लोग मौजूद है डेविड यह आप से अकेले में बात कर दो है जो मुश्कुरा कर गले मिलते हैं वो मित्र नहीं होते और जो दूर होकर चलते हैं वो सत्रू भी नहीं होते राजनीती में हर कदम फूप फूप कर रखना चाहिए मुझे लगता है इस बार आपके भी दिल में खौहिशे हैं देखिए इस बीच वाली उंगली से उस लिफाफे को ऐसे पकड़ के मैंने अनंत क्रिश्ण जी के हाथ में दे दिया आपको पता है कितना ड्रामा करना पड़ा है मुझे ताकि आप उपर पहुंच सकें हम बहुत बहुत शुक्रिया देवदास जी लेकिन गेम खत्म होने के बाद ये उंगली खुश्बूदार साबून से दो लीजिए लगा सिर्फ इस बार तुम रुख जाओ मेरी बस एक खाईश बची है वो है मुख्यमंत्री बनना मुझे जो भी अधिकार मिलेंगे उन सारे अधिकारों के पावर फटरनी तुम्हारी होगी बस इस बार पीछे हच जाओ मैं जानता हूँ लेकिन उससे पहले अपने बीवी और भाई के नव राजमंद्री में 2000 एकड़ की जैदात पे जो मॉडल टाउन बनने वाला है सुना है उसका वेरहाउस इंटरनेशनल लेविल का है उसके बारे में मुझे मीडिया के सामने इंटर्व्यू देने की इजासत देनी होगी इजासत मिल जाएगे मैं हमेशा तुमारे साथ हूँ डेवलप्मेंट तो होना चाहिए पहले ही देख चुका हूँ और अच्छी तरह जानता हूँ कि इनसे कुछ नहीं उख़ड़ने वाला सर आपके चले जाने के बाद पार्टी कमजोर पड़ जाती है मैंने इसे अपनी आँखों से देखा है आपको मेरा साथ देना होगा एक बड़े भाई की तरह समझो मैं तुमारे साथ हूँ तुम उस पद पे बैठने वाले हो ये सोच कि मुझे खुशी हो रही है फिर जो भी हो अब एक सही आदमी उस पद पे बैठेगा स्टीफन पद पे चाहे कोई भी बैठेए सत्ता किसी की भी हो लेकिन मेरी माँ ने मुझे एक बात सिखाई है कि कुछ भी हो जाए राजनीती में धर्म और जाती बीच में नहीं आनी चाहिए इसलिए दिमाग से गंदगी निकाल दो सच्छ होके आहोके तो स्वागत है वैसे भी हमारी पार्टी अल्रेडी पचास टुकडों में बटके बिखर चुकी है किसी भी ग्लू या फिर सेलो टेप से चिपकाए बगाएर क्या हम मिलकर एक साथ होके एक नई नीती नहीं बना सकते वैसे भी इस राज्जी को चलाने के लिए कॉर्परेट के कुछ बड़े नाम और उन्चास एमिलेज मेरे साथ है फिर भी जरूरत पुड़ी तो हम कोशिश करके कुछ और लोग भी कठे कर सकते हैं और मुझे लगता है कि यहां जितने भी लोग हैं उन्हें इसमें कोई तकलीफ नहीं होगी अगर हम एक साथ मिलके चलें तो यहां सकता हमारी ही होगी मुझसे भी जादा जानकार आप है सर इन्हें सब को समझा दीजेना फुल डीटेल में प्लीज वेल ड़न, मैंने इन ब्लैक ठैंक्स मैं तो अब एक संदेश पहुचाने वाला कभूतर बन गया जानता हूँ, मैंने सुना है राजिव जी मेरी तरफदारी करने के लिए आप पे कुछ मामले भी दर्ज हुए है एंड इन रिटर्न? इन रिटर्न आपको वो फाइल मिल जाएगी इफ यू कैन मिल जाएगी, वो भी उस लड़की के उठके आने से पहले तुम कैसे जानते हो? मेरे भी दिल्ली में लिंक्स है सुना डेवेड, कैसे मुझे तुछ से मिलना है डेवेड, मैं तेरे पिताजी का दुश्मन था राजनीती में सिर्फ राजनीती में मैं जानता हूँ उंकल पहले आप वीरन उंकल के हाँ मुझे लेकर जाया करते थे दोपहर के खाने के लिए और जब मैं वहाँ पहुंसता तो आप मुझे चिड़ाया करते थे फिर मुझे उठा के गले लगाते और ये मुझे बहुत पसंद आता था यही आपका प्यार था और जाते वक्त आप अपने इतर की बॉटल मुझे देते और स्कूल में वो दिखा के मैं दोस जमाता उसका नाम मुझे अभी भी याद है अल्रो वो भी कैसा वक्त था बेटा हमारा अपना दोस्त मुस्लिम है, हिंदू है, क्रिश्चन है ऐसी बाते कभी किसी के दिमाग में आती ही नहीं थी मजीद, जोसफ, किशोर, सब एक साथ स्कूल जाते थे कोई भेदभाव नहीं होता था मेरे और तेरे पिता जी की सोच एक जैसी ही थी जिन्दगी के बारे में मजभब के नाम पर किसी पराँच नहीं आने देते थे ऐसा जमाना था लेकिन आज के बच्चे नर्क में जा रहे हैं वही मैंगा, अल्रूर मुझे पिता जी की याद दिला दी इस बेटे को याद रखिएगा मुझे पिता जी के बारे में मुझे पिता जी के बारे में मैंने उसे फोन करने की बहुत कोशिश की पर उसने मेरा फोन ही ने उठाया आ तो? बाप की बिगड़ी ओलाद ऐसी होती है मैं आपके पिता जी की नहीं अपने बाप की बात कर रहा नार्कोटिक बिजनस इस बाट बिजनस यह सब समझने के लिए सेंस होना चाहिए सेंसिटिव होना चाहिए सेंसिब्लिटी भी होनी चाहिए इस तरह के दो चार पंच डालोग है ना आप मुझे शीख लीजिए और मुका मिलने पर डालोग चिपका कर तालिया बटो लेना वह वहां लाइट डिखरी है ना वह तो अपने रागों की दुगान है ना हां वहां जाके गरम-गरम डोसा और सामबर लेकर आए पर मुझे तो नहीं खाना मुझे चाहिए आप मुझे चाहिए ओ कुछ को हो तो बस काम पर लगा देते हैं कि तुम्हारा इरादा क्या है कैसा इरादा इंस्टा में मैसेज करके तुम्हारा नंबर ढूंकर तुम्हारा पीछा करती फिरूंगी इतना भी गीरा कारेक्टर नहीं है मेरा लगता है प्यार करने की क्वालिटी तुम्हारे अंदर भी नहीं है सुनके सर में दर्द हो गया इस तरह खुल के बात मत किया करो लगता है तुम्हारा इगो हर्ट हो गया बहुत जिद्धी इंसान लगते हो मिलने आओगे आ भी सकता हूँ चलो बताओ कब आना है मुझे सच में आ रहे हो क्या तुम्हारी तो बीवी है ना जहां बीवी नहीं है वहाँ तुम्हारे सात रह लूगा तुम्हें डर नहीं लगता कैसे आदमी हो तुम जैसे सिलेब्लेटी पर तो मुझे भरोसा नहीं कि तुम आओगे दिवारों को भांद कर पहाडों को लांग कराओंगा यह कैसा डालोга है डायलोग इस तरीके से थोड़ी ना बोलते हैं डालोग बोलते समय फिलिंग एडिटूट इमोशन को होना बहुत ज़रूरी है मतलब मजा आजाए बाद में करते हैं अगला सियम कौन बनने वाला सिर्ट चलो ठीक है मैं घर पहुंचने फोन करता है मैं अभी कुछ नहीं बोल सकता जितना आप लोग जानते हो तना मैं भी जानता चलिए ठीक है खाना खाया तुमने नहीं चलो आजो साथ में खाते हैं जो तुम लोग भी बहां पिताजी का कमरा बहुत दिनों से बन पड़ा है धूल मिट्टी जम गई है किसी को बुला के उस से साफ करवा दें उसकी वहां चिंता हो रही है तुझे तेरा अपना कमरा बहुत साफ है पहले उनका कमरा साफ हो जै काफी गंदा है उसके बाद मेरा होगा ओ अचा हां आपको अलग से खाना-खाने के लिए बुलाना पड़ेगा क्या चलिए आये दा मारा मैं आती हूं सो अल्टिमेटली गफूर पच्चिस सीजों का एक लौता मालिक है हलो हाँ अचुतम बोल रहा हूं डेवीड मैं जानता हूं तो मुझसे बात नहीं करूँ है फिर भी जब ये बात पता चली तो पहले ये बताओ अच्छे तो हो न अच्छा तो नहीं हो और यही बात सच है वो सब छोड़ो डेवीड अब आगे क्या करना है ये सोचो और हाँ डेवीड मुझे किसी के उपदेश नहीं सुनने और अहसान तो बिलकुल भी नहीं चाहिए तुम्हारे पिता जी की आवाज में इतना भारीपन नहीं था लेकिन आवाज में खनक ऐसी ही थी अगर आमने सामने बात करना है तो आजाईए लगता है सत्ता के लालच का पर्दा अभी हटा नहीं है मेरे पिता जी एक गलती कर चुके है पार्टी के प्रती मानदार रहके उन्होंने कभी लालच नहीं की और ना ही गलत पैसे कमाए पार्टी फंड में जितने भी पैसे थे सब उन्होंने पार्टी के लोगों में बाट दिया पापा ने जाते वक्त मुस्से एक बात कही थी कोई चाहे कितना भी खास हो कितना भी करीबी हो उस पे कभी भी भरोसा मत करना तुम अभी भी शक करते हो न डेविड मुझ पर भी न मेरा शक तो कब का खत्म हो चुका है लेकिन मामला बहुत कम भीर है और वही मेरा डर है बेटा सुनो मैं वोन रखों क्या इस हेज की चाहट में आपका प्यार दिख रहे है और वो मुझे नहीं चाहे करका गणा है अरे बेठो बेठो आजा अरे आओ ना बैर उक्तनी जाना चोड़ो आओ एई होने होने वां शकोर अ मेडल के परिवार में एक और बंदा है डेविट का भाई एंटनी मेडल काफी दिनों से खाना नहीं मिला क्या तुम्हें देख के लग रहा है क्या हुलिया बनाएं मेरा हुलिया देख रहे पर अपना नहीं देख रहे है शंकर आखर तुम कहना क्या चाहते हो साफ साब बताओ इसके सोचने से कुछ होने वाला नहीं है क्योंकि हम सब मिलकर ये कर सकते हैं डेविट को हम आराम से हटा सकते हैं इसके पीछे कुछ बाहर के लोग हैं और कैसे भी हम प्लानिंग करके इस काम को निप्टाएंगे और ड तो फिर उस गुंडे का जल्दी काम तमाम करो कि यह देखिए स्क्रेंट शॉट्स देविड अधी उम्रत की लड़कियों के साथ फ्लर्ट कर रहा है यह बहुत ही शरम की बात है आप इस बार में उनसे बात कीजिए वो इसी लड़की के साथ फ्लर्ट कर रहा है कोई बात नहीं इस म्यूच्वल अर यू सिरियस आप ये सब को चुपचा बरदाश कर लोगी तुम्हें इतना सोचने की जरूरत नहीं है जिसकी पत्नी 20 सालों से बैट पे पड़ी हो उस पत्नी के लिए उसके दिल में अभी भी प्यार है उसके सामने यह फ्लर्टिंग वग अपने दर्द का हैसास नहीं होने दिया बल्कि उतना ही प्यार किया पत्नी के रहते हुए भी बहुत सारे लोग लड़कियों के पीछे भागते रहते हैं आप न बिल्कुल बेवकुफ हो बीवी के नाम पर बस उनकी पियार बन गई हो आपकी नजर में आपके पती एक अपाहिज बीवी का ख्याल रखने वाले महापूरिश है और उनको बस आपके जरिये वोट चाहिए तो आखिर इसमें गलत क्या है और हाँ डेविड मेरे लि होगे वो जानते हैं हाँ मैं फोन कर देती हूं आप लोग वहाँ चले जाईए इधर आ क्या बात है मां तेरी हरकतों के बारे में जब भी तेरे बाप से कहती थी वह कहते थे लगता है अस्पताल में लड़का बदल गया है अब तो मुझे भी ऐसा ही लगने लगा है नहीं तो मा बापका एक गुण तो आता तुछ में है कि अधार है कि अधार है कि यह कुछ भी हो जाये उसे सीम नहीं बनने देना देखिए भाइद भाई चाहे आसमान भटे या पहाड गिर जाए हम उसे रोकेंगे वो नहीं बचेगा हम उसे सीम नहीं बनने देंगे तुछ पर मुझे भरोसा है गफूर भाई वो अच्चुतम नायर हमारे काम में रुकावट पैदा कर रहा है लेकिन अगर वो सीम भी बन जाये तो हमारे रिष्टे पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा और आपको क्या लगता है मैं इसकी मन्जूरी दूँगा? मन्जूरी मत देना और अगर ऐसा हुआ तो तुम लोग पार्टी फंड और मजभब के नाम पर जो नौटन की करते हो वो सब कुछ एक्सपोस करके मैं पंद करवा दूँगा तुम जानते हो मैं ये सब डराने के लिए नहीं बोल रहा हूँ हलो है हलो है ये येस बिजी हो क्या नहीं असा कुछ नहीं है बोलो मुझे तुमसे काम है बताओ क्या काम मेरे हस्बंड शाम को दिली जा रहे हैं कल मेडनाइट फ्लाइट से वापस आएंगे सो आज की रात हमारी वो तो मैं जानती हूं यहां तो सब मैं संभालोंगी बाकी तुम मुझ पे छोड़ दो आ रहा हूं मैं हाँ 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 ओके एक मुझे एक मुझे इस्क्यूजिव न्यूस है सर वो कह रहे हैं के सिर्फ आप से ही बात करेंगे तो यहां हम की आप स्वार्ण आप दिस चैनल मैं तो यह इस पीकिंग इंग के लिए खिंग आपको एक न्यूस देने के लिए कल सुबार के अच्छाला कि सबसे बडी ब्रेंकिंग कि यह आप ताया हो तो इस काल करो देंगिए की ब्रेकिंग नहीं इस प्रेट दोड़ी पटेट अरे दोस्त तुम आगए हो क्या? आप पहुच गया, तुम बाहर तू आँ बास आगया उक्या मामला सब ठीक है लेकिन इतना रिस्क लेना ज़रूरी है क्या? रिस्क दो तरीकी के होते हैं एक कुछ पैसे दे के मामले को निप्टा देना दूसरा खुले मैदान में उतर के गीम का मसा लेना और मैं यही कर रहा हूँ मानना पड़ेगा तुके तुम यह गाड़ी को लेकर मेरे पुपारा फॉम हॉस पे चले जाओ मैं सुबह वहां पहुच जाओंगा और हां अपना फोन आफ कर देना कुछ भी हो जाए ओन मत करना और अगर ज़रूरत पड़ी भी तो मुझे लैंड लाइन से कॉल करना अरे मैंने तो आज ही रिचार्च करवाया है जो मैं बोल रहा हूं समझ में नहीं आ रहा है क्या मैंने कहा कुछ भी हो जाए अपना फोन आन मत करना इतनी दियर से मैं यही तो समझा रहा हूं तुम्हें और अगर किसी ने वहां फोन किया लैंड लाइन पे तो बोलना कि सर अब कहीं गए हैं आएंगे तो बात करवा दूंगा शबास कि अगे अधाय के अधाइं मेरा फोन आंग जुकल युद्单 मरे ने लिए और कि आचब चेंके। उपन युक्त अश् Farmya अगया तिसकर अदूंगे कि अधिए अम आपके इस प्लान को कैंसल कर दियुक इसके बारे में तो सोच करी मेरे हाथ पहर कहा परें अरे डर क्यों रही हो पती दिल्ली पोहच गया है ये कंफूम कर लो नोकरों को चुट्टी दे दो और ध्यान रखना की घर पे रिपोर्टर्स ना है और क्या चाहिए वो सब तो ठीक है फिर भी है इतनी शान्दा रात हमें सामने से मिल रही है और तुम उसे ठुकरा रही हो बाई ड्राइव सेफ है जा पॉंच क्या है कि अस पस नजर खुमालो कहीं कोई देख तो नहीं रहा ना अरे क्या हो गया जो है यहां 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 पर पड़ाएं यहां यहां पर पड़ाएं यह देखो यह चीज़का है कर दो मैंने बोला था उसको, अलाम को आफ कर दो, बोलना ही पड़ेगा न, एक आदमी ने पूरी रात मेहनत की है, सर को जरा चैन से सुने दो ये भी बोला, कोई सुनता ही नहीं, एक बात और सर, आपकी माशुका बोल रही थी जल्दी काम निप्टा के घर जाना, ठीके आप जल्दी तयार हो जाएं सर, कुछ लोगों से मिलना भी है, झाला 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 उसे दूद्ध पिलाके सुला दिया है यहां का क्लैमेट उसे सूट नहीं कर रहा है यह जगह बहुत ही मायूस है कि सर अप सुब शुब क्याइड हैं उग sinne here क्या ढूण रहे हैं सर मेरी दोती अब भोके क्यों चाहिए यह रहे दोती भूल से ने कि निशें और हमने कुछ नहीं देखा और आगे भी नहीं देखेंगे अगर चाहूँ तो बस वैसा ही करते रहे हैं जैसा हम कह रहे हैं वरना पूरी दुनिया देखेगी सर आप जगे फ्रेश हो जाईए बातरूम में साबून और ब्रेश लखे हैं तयार हो कराचा कुछ खा लेते हैं उसके बाद कुछ काम की बात करेंगे हो, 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 हो... झाल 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 तुम लोग कौन हो मैं नहीं जानता, तुम्हें क्या चाहिए वो भी नहीं जानता, मैं बस इतना जानता हूँ कि यहां मैं आके फज गया हूँ, जिससे तुम लोग मान जाओ, ऐसे कोई डील करनी चाहते हो तो बता दू, मैं हाथ तुम्हारे जाल में फज गया, क्योंकि मैं पागल, तुम लोग जो भी मांगोगे, वो मुझे देना पड़ेगा, तुम्हें क्या चाहिए, पैसे या फिर पॉलिटिक्स, क्या का, पॉलिटिक्स, वो हमारे काम के नहीं है सर, पैसा, वो हमारा खुदा है, कितना, हम पांच है और हमें चाहिए, पूरे 30 करोड, फिर सर आपको जहासा देकर बेट पर अयाशी करवाई थी न, उस लड़की के करो, बागी की बात है हमारे सर के आजाने के बाएं, और सर को क्या चाहिए हम नहीं जानते, इसके पीछे आखिर है कौन, जब आएगा तो देख लेना, ठीक है? आप बोलेंगे तो वो यहीं बिलने आ चाहिए, नहीं आप पर हूँ, किसी को पता ना चले, सर, अंदर क्या चल ला है, लगता है कुछ पढ़ा रहे हैं, अच्छा, क्या बात है इशाद, एनी ग्लीचस? सर, आइम वेरी सोरी सर, उन्होंने मॉवाइल पर जो डेटा भेजा है, वो किलियर नहीं है, सर, अमें वो कैमरा मिल जाते तो बहुत ही अच्छा होता, वो कमीने बहुत किस्मत वाले हैं, हाँ, जोन डेविट मेडिल को कैद करना हम जैसे, दो कौड़ी के गुंडो की बस की बात नहीं है, अब तो आप समझी गए होंगे, हमें बेवाकूप समझ कर कोई प्लानिंग मत कर लेना, प्रेस्ट करनो, आने दो उनको, सर, उस नमबर को ट्रेस किया है, बट हम लोग कन्फ्यूज हैं, तावर लोकेशन इस विशाखा पटनम, बट नमबर को फिलिपेन से लिया गया है, यह लोकल कॉलिंग कार्ड है, क्या हुआ, अभी तक होश नहीं आया है दीदी, यहां पुलिस वाले उनको घेरे हुए है, डॉक्टर से कुछ बात कर रहे है, पॉल को होश आते ही, मुझे कॉल करने को कहना, हाँ, ठीक है दीदी, और हाँ, मैंने फोन किया था, पुलिस को पता नहीं चलना चाहिए, हाँ, ठीक है दीदी, सर, आपने कुछ खाया है नहीं, कल जो पिया था, वो अभी भी बचा है, बस वही, लाके दे दो, सर, आपको खुधी उठके पीना पड़ेगा, हमारे मजब में हराम है, ना तो पीते हैं, ना ही पिलाते हैं, हमें से किसी को तकलीफ ना हो, ऐसा मैंने एक सेटल्मेंट सोचा है, लेकिन मैं जो भी पैसे तुम्हें दूंगा, उसके बाद भी ये क्लिप बाहर नहीं जाएगी, इस बात पर मैं भरोसा कैसे करूँ, हम जो वादा करते हैं, उससे कभी मुखरते नहीं, यही करना होता, तो ये क्लिप खरीदने के लिए हमें हजारों लोग मिल गए होते, कि आप भी जानते हैं, इसलिए उस बारे में सोचकर डर ये मत, 31 करोड, सर ये तो आपके बाएं हाथ का मैल है, ये हमें भी मालूम है, पैसा जाए, उससे मुझे कोई दिक्कत नहीं, लेकिन पैसे दूँ कैसे, आज कल वो एकाउंटेंट होते हैं न, एक एक पैसे का हिसार किताब रखते हैं वो लोग, इतनी बड़ी रकम को किसके पर वो तो और भी आसान होगा, फोन करिये, क्या पता कोई मिल जाएं, आप लोग इतने कंफियूज क्यों हो रहे हैं, आप लोग के जरीए, जिसने ये सब प्लैंग किया है, उसके पास इसका भी यहल होगा, आमें कोई कंफिजन नहीं है, अमें जिस आदमी ने काम पर जो कि मेरा फोन आप लोग के पास है, हम्, हम्, ऑन दो वे है, एक घंटे में पहुँचाएंगे, तो नारायन कुट्टी, प्लीज ब्रीज ब्रीफ टीम अबावव दीटेल्स येस मैप, तो ओफिसर्स, डेविड जॉन मेडिल खो किड्नाप कर लिया गया है, इसके पीछे एक अनाइडेंटिफाइड टेरिस्ट ग्रूप है, अब तक मिली इन्फोर्मेशन की बेसिस पे ऐसा ही कह सकते हैं, कमिशनर के परसनल मेल में आये हुए मेसेज के मताबिक, 30 करोड रुपए का रैंसम मांगा गया है, साथ ही, नाधा बॉंब ब्लास्ट केस में पकड़े गए मुझरिम यासिर रतीफ और तुगलक जमाल इन्हें हैंड ओवर देने की माहन गखी है, और उस इमेल को एक स्टूडेंट के लैप्टॉप से भेजा गया है, अब ब्लास्ट के लिए विशाक अपतनम, अलर्ट अल्सटेशन, इमेजिएटली इंफर्म येस माम, नासर अमसर को इंफर्मेशन पास कर दिया है, बट राइट नाव इस फोन इस फोन इस आट पर दिया है, त्राइए अगें, शोर माम, उस टेरिरिस्ट ग्रूप के दर्वाजे को हमेशा के लिए बंद करना चाहिए था, वो इमेल हमें गुमराह करने के लिए भी हो सकता है, उसे वही रहने दो, हमारा प्राइमरी कंसर्ण डेविट की सेफटी है, मिश्टर डेविट बिल भी सेफ सर, हमें अपने पूरे पूरे पुलिस फोर्स का यूज़ क्यों ना करना पड़े, हम उन्हें सुरक्षित वापस ले आएंगे, बट दर टेरिस्ट एंगल, आई बेग टू डिफेंस सर, हमें जो लीड मिली है उसके मुताबिक, चार लोग हैं जिन्होंने डेविट को अगवा किया है, इसमें आतंकी संगठन का हाथ है, या किसी दूसरे का ये देखना हो, मेरे प्यारे दर्चे को आज हम फिर हाजिर एक धमा किदार खबर लेकर, अगर मा के उपर बाप हाथ उठाए, तो उसका भी कारण इसलामिक संगठन है, आज की राजनिती में इसी को एह मुद्दा बना कर फैलाए जा रहा है, शुरू करते हैं, एक जूटा नाटक करने वाले शक्स के रूप में, हमारे मुख्य मंद्री को देखा जा सकता है, मैंने जो बोला है, वो डेविड जॉन मेडिल किड्नैप केस के बारे में है, सुबह सुबह इडली बेशने वाले लोग भी कह रहे हैं, इस किड्नैपिंग के पिछे इसलामिक आतंकवादी संग्ठन है, अगर हम ऐसे ही अच्चुतम नायर और उनकी पूलिस का तमाशा देखते रहें, तो हमें हमारी जिन्दगी और हमारे मज़भ को गिर्वी रखना पड़ेगा, मैं आज ही बोल रहा हूँ, कल अगर सत सामने आया तो, इस आतंकवादी संग्ठन के पीछे इसी नायर का हाथ होगा, इसी अच्चुतम नायर का, जिस तरह से इस पार्टी का इतिहास है, अगर डेविड सही सलामत जिन्दा मिला तो, ये उसके परिवार की खुशन से भी होगी. मेरे हस्बंड आज शाम को दिल्ली चा रहे हैं, प्राइब सेव. यू आ नाचुल, डार्लिग. ओ माइ गॉड. ये तो कमपनी में ज़ाड़ू लगाने के लायक भी नहीं है, और ऐसे इनसान को केरला का मोख्य मंत्री बनाने के लिए सोच रहे हैं. थैंक्स फॉर दा नाइट. I'm sorry. किस लिए? जैसा तुम लोगोंने प्लान किया, सब ऐसा ही हुआ. इसमें बेवकूफ तो मैं बनाऊ ना? बिना प्रॉब्लम के ये कामने पड़ जाए तो… येस, वैसा ही कुछ मैं ट्राइ कर रहा हूँ. वैसे सच में तुम बहुत कमाल हो. प्रॉब्लम के ये प्रॉपटी को प्रोपटी को प्रोपटी को प्रोपर्टेक्शन देने के लिए उपरसे और्डर मिला है. यहां आने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया सोफी बेटी तुम्हारी ये प्रोटेक्शन तुम्हारी सरकार को ही मुपारा इस प्रोटेक्शन के नाम पर ही मेरे परिवार के कितने लोग बली चड़े हैं ऐसी प्रोटेक्शन हमें नहीं चाहिए तुम्हारी पुलिस अब तक नहीं पता लागा पाई कि डेविड कहा है इस तरह यहां पुलिस का जमावड़ा करके दिखावा करने का नाटक बंद करो सर कुछ प्रॉब्लेम तो नहीं होगे न वैसे अंथनी तुमारे और जोसेफ के बीच में क्या रिष्टा है बहुत गहरा है क्या सियम सर कैंसर से रिलेटेड एक बहुत अच्छी बुक मार्केट में है आप कहें तो मैं मंगवा दूँ मुझे पढ़ना होगा अरे ऐसी बात नहीं है सर बस मैं तो देविड मेरे पास आया था बोल रहा था उसे गाड़ी चाहिए कुछ सिक्रेट पॉलिटिकल मीटिंग है खुद की गाड़ी लेकर जाएगा तो लोगों की नजर में आ जाएगा और फिर चला गया माद में फोन किया तो फोन स्विच आफ था वैसे आपके हिसाब से डेविड सर को नुक्सान पहुचाने की इच्छा रखने वाले कितने दुश्मन होंगे पुरे दुश्मन ही तो भरे पड़े हैं ओ तो ऐसी बात है फिर तो आपको भी हम लोग उनके दुश्मनों के लिस्ट में शामिल कर सकते हैं न अल्ताफ यही है ना आपका नाम अल्ताफ हुसेल मलिक देविड आखरी बार आपसे मिलने आया था उसके ड्राइवर की बीवी ने बताया वो भी एक सॉलिड एविडेंसी है यहां से वापस लोटते वक्त उस ड्राइवर पर किसे ने हमला किया तो जब उसको होश आएगा तो इस कहानी का एक अलग वर्जन हमें सुनने को मिल ही जाएगा अल्ताफ हुसेल मलिक साहिब क principals चल्यव बोलो किस ने तुम पर हम्ला किया डेविडवीं सर की भलाई के लिए बतायो बतायो किस ने हम्ला किया डेविड सर की बहला ही कि लिए उन्हें क्या हो गया मतेह अंग्या मते मतेम attracting मुझे बोल्रा है अरेह तुम्हारे भाई-लोग मास्क पहन क्याएंगे तो भी मैं उन्हें पहचान लूँगा अगर उन्होंने अपना हुलिया बदल लिया ना तो भी वो लोग मेरे हाथों से नहीं बचके निकल सकते भले ही वो लोग मुझे कितना मारे पर वो जो चाहते मैं उन्हें नहीं दूँगा वो कौन है वो सर क्या है ना मेरे भाई और उनके बीच में नारियल की पेड़ों को लेकर को जगड़ा हुआ था कह रहे हैं उन लोगों ने ही यह किया है सब्वेस्ट सुनिए हो गया क्या कि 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 अबर देखा अरे उस कंबाख्त को अगवा करके उठाने वाले तुम होना है कि क्या वाद कुछ बोलते क्यों नहीं कॉल रिकॉर्ड होने का डर है क्या हरे आपके बारे में ऐसा सोच भी कैसा सकता हूं कि वहां कहानी कुछ अलगी चल रही है कि एक बार तह तक पहुंच जाओं फिर फोन करता हूं करता है कि मैंड़ एक कुरियर है नम्भी सर के लिए नहीं वो कलाएंगे साइन क्या है एक कुरियर आया है शैद यहां के ओनर के लिए है और आया है सरा गए है म BAR कि झार । जोई से stewardship कि इख जार अख डार झाल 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 तो और यहां किसलिए है किसलिए है तो नहीं जानता ना कमी ने ले जाओ और बाइस कर दो इसने ले जाओ जल क्या हो रहा है ये सब जल पताओ जल ले जाओ शाजिया मेरी बीवी है सिर्फ इतना ही नहीं ना अफगान की पुरानी योद्धा पेट से होने की वज़ा से अभी इसने अतंकवात को भुला दिया यहीं सच्छाएं तुम सब कुछ जानते हो सब पता है तुमने यही कहा था ना कि यह आसान काम नहीं है डैवेड जॉन मेडिल कौन है यह पूरी जानकारी निकाल लिये मेरा सबसे खास दोस्त है वो उसके जरीए मैं इतना कुछ कर रहा हूँ तो आप लोगों कितना फायदा होगा बताना जरूरी है कि वैसे यह इतना असान काम नहीं है भाई अगर नहीं हो रहा है तो छोड़ दो हम कभी मिले थे आपस में चर्चा भी मत करना है आपको लगता है कि हमसे नहीं होगा मेरे भाई बहुत बड़ा खेल खेलने जा रहे हैं हम लोग इसके पीछे सिर्फ मेरा नहीं किसी बहुत बड़े शक्स का हाथ होगा अलग-अलग रहने से कोई फायदा नहीं है साथ में रहेंगे तो ही फायदा है बस एक ही मकसद सबकी लाइफ सेट हो जाएगी कितना मिलेगा अगर काम बन गया तो पचास और अभी जो है एडवांस काम होने के बाद पांच करोन सबके लिए देख सेट यह है मेहर यही है उसे यहां लाने वादी कम ओन लेट्स फिक्स देख सर एक सवाल हमारे बारे में कैसे पता चला कैसे पता चला किससे पता चला ज़रूरी नहीं है ऐसे मुश्किल काम को आप लोगों ने बिना किसी हंगामे के कर दिया इतना कम है क्या ठीक है न महसिन अगर उसने पूछा कि पैसे कैसे ट्रांसफर करना है तो उसके लिए पैसा वो देने वाला नहीं है खैर वो छोड़ा उससे भी बड़ी प्राब्लम है मुश्किल हमारे अंदर कोई तो खबरी है जो अंदर की बात को लिखाना हम लोगों में से कोई भी नहीं है और इसके बारे में हम लोग कुछ जानते भी नहीं है तुम्हें लगता है कि मैं ऐसा कुछ कर सकती हूं नो बेब मैं ऐसा सोच भी नहीं सकता उससे लेकर डरने की जरूरत नहीं है जर्ला टीवी ऑन करो देखते हैं नियूस के आ रही है जानकारी मिली है ये चारों लोग कई साल पहले अफगानिस्तान गहते और वहाँ पर जंग लड़ने की पूरी ट्रेनिंग हासिल की थी इसका मतलब हमारे पीछे कोई तो है हो सकता है तुम लोगों में से कोई हो क्या तुम लोगों को भरोसा है कि तुम में से जासूस नहीं है इस समय हमारे पास कोई आप्शन नहीं है अगर तुम लोग पकड़े गए तो मैं भी पकड़ा जाओंगा फिर खून खराबा होना तय है अगर हम साथ खड़े होते हैं तो याद रखना पांच करोर रुपे अगर भरोसा नहीं हो तो चेक कर लो पूरे पांच करो किसी को कोई शक जबार नहीं हमें तुमारे उपर भरोसा है साथ अगर हम इस जगह के बैक साइड से बाहर निकलते हैं तो तमिल नाडो नस्दीक होगा वो लुवर को पंप वो एक ब्लैक स्कार्पियो वेट करेगे ट्रियन सिक जिरो वन जिरो नाइल ज़ाइवर का नंबर इसमें सेव किया हुआ सेलवा राज वही आदमी आपको ठिकाने पिले जाएगा एंड वन मोर थिंग तुम लोगों को अलग नहीं होना है और उन लोगों के सस्पेक्ट लिस्ट में शाजिया का नाम नहीं है और नहीं फोटो जंगल के रास्ते पैसे लेकर के जाना बहुत मुश्किल है तुम लोग जाओ और शाजिया को फिलहल यहीं रहने दो तुम लोग सेफ वहाँ पहुँच गया ऐसी खबर मिलते ही शाजिया को वहाँ पे भेज दो साथ में बाकी अबाउंट गए तो अब हम अपना काम शुरू करते हैं तो चलो सब तो त्यार हो जाओ अब आप लोग यहां से नौर्थ इस डिरेक्शन पकड़के निकल जा वी से झाल तेरे कौन के नीचे एक जोर का लगा हुआ लेकिन किस लिए इतनी तेज कौन मारता है जबडा हिल गया मेरा वस ऐसे ही जान बुछ कर थोड़ी मारा था कि अगर्ण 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 वस दोड़ी मारता है जो अगर्ण आप अगर्ण अगर्ण आप जोड़ो अनवर पर उसको कुछ नहीं होगा अगर आप हमारे साथ खड़े रहे तो समाज के लिए आपने हमेशा ही अच्छा काम किया है साहब इसलिए पता है कि आपके हां से ऐसा कोई काम नहीं होगा एक पैसा भी नहीं चाहिए तो फिर हर मामले में कुछ उमीद रखे बिना सीडियाफ का साथ दे रहे हो ना साब इस बार गफूर साहब जो बोल रहे हैं उनका साथ देना है उसका अंडरवर्ण से क्या तालूख है कफूर कभी तो एकदम जुक जाता है और कभी अकड़ जाता है वो तो भगवा भी पहन सकता है जब कभी ऐसा र जेल में कैद यासर लतीफ दुगलग जमाल का वाही देंगे और उसे के साथ रह्मान खांदान की कहानी खता है अब्दुलरह्मान सर ने पूरी बात बता कर मामले को समझा दिया इस इलेक्शन में जैसा आप बोलते हो वैसा ही करेगा उसा आदमी को और कोई सहारा नहीं है उसकी आवाज को पैसे खिला कर बंद कर दो ये कौनसी बड़ी बात है एक काम तुम्हें करने के लिए दिया और वो तुमने कर दिया बस इतना ही आवकास से ज्यादा बात मत करना आप भी उची आवाज में बात मत करिये पहले की तरह आपकी बातों में आकर डर के मारे चुपचाप खड़े रहने वाले लड़के नहीं है हम तुम ने याद दिला दिया अच्छा किया मेरी तो खिसमत में यही लिखाए यह सब मैं किसके लिए कर रहा हूं अपने कौम के लिए ना अपने लोगों के लिए ही कर रहा हूं नहीं सब इस ही मिन हम सब की भला ही है हमारी नहीं साथ आपकी सिर्फ आपकी देश में रहने वाले मुसल्मानों को पांच पैसे का फाइदा भी है कैसे सब बेकार की पार्टियां है तुमारी आजादे के नाम पर जा आपकी साजिश में फसकर वहां के मासुमों को हम मार रहे थे आपकी बातों में आकर गल्त रास्ता पकड़ लिया काबूल कैंप में जब ये रो रही थी तो उसके जिसम को नोच रहे थे कमांडर इसे तो ये भी नहीं पता था कि इसके पेट में किसका बच्चा है काड़ी घोड़ा बोर्ट जो भी मिला बस किसी तरह से वापस आ गए हम लोग तब एक ही बात समझ में आई साहब दुनिया में सिर्फ एक ही मज़भ है पैसे सिर्फ दो ही जात हैं अमीर और गरीब अमीर होना ही सब कुछ है पिर चाहे वो किसी भी मज़भ का हो हिंदू हो, क्रिश्चन हो, मुस्लिम हो कोई फर्क नहीं पड़ता सच्चाई का पता चल गया है अब डर नहीं लगता बेवेड कैसे हो मुझे तुस्से मिलना है अनुवर को उन्होंने पकड़ लिया गफूर बोल रहा है वो उससे जाल में फसा देंगे आतंगवादी बना देंगे वो लोग जान बुझकर ये सब कर रहे हैं अपने बेटे को बेकहर में इस पार्टी और पॉलिटिक्स के चक्कर में बली चड़ा रहा है जिस पर भरोसा था वो भी इसमें शामिल है गफूर को क्या चाहिए आने वाले एलेक्षन में सीडियाफ का साथ गफूर नहीं देने वाला है दिगंबर के साथ गुप्त मिटिंग कर रहा है लेफ्ट की तरफ से 50 सीट मिल गई तो बाकी की 25 सीट हमारी पाटी की तरफ से लेफ्ट फिर से सत्ता में और दिगंबर मुख्य मंद्री गफूर की मांग है कि आखरी दो साल गफूर मुख्य मंद्री रहेगा यही खेली सेलेक्षन में होने वाला है इस साजिश में मुझे साथ देना पड़ा है जैसा गफूर बोलेगा उसकी कटपुतली बनकर पार्टी को लेफ्ट का साथ देना पड़ेगा तो फिर अच्चुतम नायर यह अच्चुतम नायर के खिलाफ होने वाली साजिश है वो इस बारे में कुछ नहीं जाता वो तो दिगंबर को अपना भाई मानता है अनबर को कुछ भी नहीं होगा आपके परिवार की इज़ब बचाना मेरी जिम्मेदारी और फर्ज है अगर मैं अनबर को सेव नहीं कर पाया तो भी पार्टी को बहुत सारे सपोर्टर्स मिल जाएंगे गफूर लेफ्ट में चला गया तो हमारा सपोर्ट थोड़ा कमजोर भी हो सकता है इसलिए गफूर को हमें साथ में रखना होगा पार्टी की मजबूती के लिए तो ये सिर्फ अनबर को बचाने का खेल नहीं है है ना तुम्हें पता है पिता जी को एक कहानी बहुत पसंद थी कभी-कभी वो मुझे वो कहानी सुनाया करते थे ये सेनिटर मिस्टर बेरिमर ने अपने एलेक्शन के टाइम में जो खेल खेला वो एक रिवर्स हनी ट्रैप था वो खुद से जाके हनी ट्रैप में फसा और अपने दुश्मनों को पूरी तरह से खत्म कर दिया उसी तरह हम भी उस हिस्ट्री को दुबारा रिपेट करेंगे सो अनवर को जो अगवा करके ले गए उनके ही जरीए या इसमें तो बहुत रिस्क है रिस्क ना हो तो फिर गेम का मज़ा ही गया सो डिरेक्टर से चार लोगों को लेकर मुझे हनी ट्रैप में फसा कर एक बंगली में लॉक कर देना बस इतना ही करना है तुम तुम सीरिस बोल रहा है मुझे तो लग रहा था कि कोमेडी है मेरे दोस्त जो तुमारे सामने बैठा है वो केरला का मुख्यमंत्री बनने जा रहा है इससे बड़ा मज़ाक शाय तुमारे लिए कुछ नहीं होगा मैं जैसा कह रहा हूँ वैसा करो बाकी में देख लोगा तुम यह जो हनी ट्रेप बोल्ड है उसके लिए कोई लड़की नहीं चाहिए चाहिए नो तुम उसे फोन करो किसको मली को रहे लेकिन उसे मैं सब्झाओंगा क्या नहीं तुम बुलाओ तो सही वो आएगी जाहो मिटादो अपने इंडियन इंटेलिजेंट साथ ही का एंकार लोग टाइब मिस्टर ब्लाइक अड़की नहीं तुम्हारे नाम पर आई आई है और उसे अंजाम देने के लिए इसने कितनी तहारी कर रखिये इस बात को जाने की तो जरूरत ही नहीं है यार सो तेल में जेंटिलमन वाट किन आ दू पर यू? सिंपल प्रियेट अपनी ट्रैप फो में यह पूरा प्लान तुम्हारा होगा और मैं एक मक्ही की तरह यहां होंगा इस घर पे हम्हम लट में गेस अपनी ट्रैप बत इस रवर्स लाइक थे सानेटर बेर्मोर स्टॉरी बरी गुड देखना मैं ने बोला था यह तुमने करेट बला यह सो जो ऑपरेशन हानी ट्रैप एंटी टेरिर स्कॉर्ट की मुसल्मानों को जिस तरह फिल्मों में दिखाया जाता है न हम उस तरह की मुसल्मान नहीं है तो मैं ऐसी बात क्यों कर रहे हूं और फिर मैं क्या बोलू सर इस राजी के प्रती मेरा जो फर्द है उसी की वज़ह से मैं यह नौकरी कर रहा हूँ मैंने भी ट्रेणिंग किये सर पर मेरा मुसल्म होना ही मेरे लिए कलंक है और ओकी तरह मैं भी काम को बहतर अंजाम देता हूं सर लेकिन मैं किसी के दिल में जगा नहीं बना पाया और इस बात का हैसास मुझे पोस्टिंग के समय हुआ आज भी जब मैं किसी ऑफिसर्स के कम अलत काम करते हैं और उनहीं की वज़े से पूरी कौम बदनाम हो रही है आज तक इसी भी शरीफ मुसल्मानों की अउलाद ने कहीं पर भी वम रखाये क्या या फिर दंग फेलाया है जब मैं पढ़ाई करता था उस समय आपने किता भेजी थी एपी जे अब्दुल कलाम दविंग सॉफ फायर साथ में एक नोट भी आई वान्ट यू टू बिलाइक हिम क्या आपको याद है मुझे नहीं याद है प्ट आइस्टिल वान्ट टू बिलाइक हिम सुनो देखो मेरा एक सपना है और वो सपना पूरा होने के मुकाम पे है जो मैं चाह रहा हूँ उसे पूरा करने के लिए और तुम्हें तुम्हारी नौकरी के लिए ये सब करना होगा बाकि तुम्हारी मर्सी डेविड सर ने देने के लिए बूला था नासिर एमद साब ने जैसा सोचा वैसा नहीं हुआ तो प्लैन भी शूट देम आल ये तालीबानियों के साथ आखिर तुमारे तार कैसे जुड़ गया सच कहूं मैं तो डर के मारे हेली गया था डर? तुम्हें? गर के दर्वाजे पर अभी भी लिखा है मेजर अलताफ हुसाइन गर की नेम ब्लेट और यार मेजर साहब थांक यू बलीका येस गिनी यो फोन तो लोग जंगल की तरफ गये है और उनकी बैक में तुम्हारे दिए जीपियस ट्रैकर है और पाच करोर रुपए भी वो पैसे वापस ज़रूर ले आना पैसे तो वापस नहीं करूंगा सर उससे अपने इलेक्शन फंड में काउंट कर लीजेगा मुझे भी तो सेटल होना है न ठीक है जैसी तुम्हारी मर्जी तुम्ही अच्छी जिन्दगी जी लो रखता हूं सर ओके देखो फैसला तुम्हारे हाथ में है कि अब आगे तुम्ही क्या करना है मैं तुम्हे एक मौका दोगा हूं मेरी बात ना मानकर तुम्हें मर जाना है या जिन्दा रहके इसकी परवरिश करनी है मुझे मुझे जीना है अपने बच्चे की परवरिश करनी है संसे बढ़ इसका नाम क्या है आसाद आसाद वैसे दुनिया का सबसे सुन्दर नाम है ना ये अलताफ आसाद सतांत्र अपनी मर्जी का मालिक चलो बताओ अन्वर कहां है तुम्हें फैसला देने का मौका दिया है ना अब तो खुलकर बोलना ही पड़ेगा रिच्छी तुम्हें पुलकर देजा रिए वो़्पी मैं जानता था कि तुम आओगे और तुम्हारा ये खेल भी जानता था पर इसमें क्या परिशानिया बताओं ये तुम्हारी कॉर्पोरेट की दुनिया नहीं राजनीती है यहाँ पर पैसा पॉवर कुछ काम नहीं आता सडक पे सोना पड़ता है कर الإन माल जान रर तुम्हारा हुआँ तुम्हारा ले कोást पूंक प्सट्मर्रना जाई़र के अन्म्हारा थे फिर प्सकते है पॉर्ष्ण मैं श. 7.lic不ट्शब आफखू CHOO मैं इसकी हिफाज़त करूगा एक भाई की तरह और इसके बच्चे की परवरिश में आज के बाद ये दोनों सड़क पर नहीं रहेंगे शानदार महल में रहेंगे गफूर साहब पता है नेता लोग सफेद कपड़े क्यों पहना करते हैं मिद्र शत्रू बने तो पहचान सके शत्रू मिद्र बने तो पहचान सके इसलिए आप मुझे पहचानेगे वैसे मेरे कपड़े काले है आप मुझे कैसे पहचानेगे सारे रास्ते बंद हो चुके मेरे प्यारे कफूर साब एक बहुत बड़ी जंग खत्म ही है ऐसा किसी के साथ भी हो सकता है अगर कोई सवाल है तो जवाब भी होगा इस काले कपड़े के अंदर एक सफेद इंसान है और मुझे अभी उस आद्मी से मिलना है जो भीड से दूर शोर शरावे से दूर बहुत सालों से अकेला है अपने परिवास से दूर अकेला जिंदगी बिता रहा है बिलकुल अकेला और हाँ वो मुझे एक सम्मान देने के बारे में सोच रहा है हम दोनों को साथ रहके इस राजनेतिक जंगल में पार्टी को मजबूती से खड़ा रखना है पुरे सम्मान के साथ मैंने मुखे मंत्री के लिए तेरे पिता का बहिशकार किया था पर तुने हासिल कर लिया I can like the sweetness of the revenge अब तुम इसी जोश के साथ अपने पत को समालोगे मैं बस तुम से इतनी ही उमीद रखता हूँ उस कुर्सी पर बैठ कर तुम कैसी भी मनमानी कर सकते हूँ कैसी भी आज इंडिया के इस राज्य में तुम ही हो जो इस राज्य को एक सेकुलर राज्य बना सकते मैंने पिछले दस सालों में अगर कोई उमीद या कुछ पाने की इच्छा रखे तो वो सिर्फ ये थी कि मजभब के नाम पे इंसानियत को मिटाया ना जाये और सुनो डेविड बस इसी विचार धारा को तुम्हें आगे लेकर जाना होगा मैं ये बात दोस्त के हैसियत से नहीं बोल रहा हूँ बलकि एक राजनैतिक शत्रू की हैसियत से बोल रहा हूँ मैं बादा तो नहीं कर सकता लेकिन कोशिश करोगा इसे रख लो तुम्हारा नाम क्या है अरे धर तो आओ तुम्हारे पास चुपचाब चलियाओ अगर अपना भला चाहती हो तो नाम अदना वीज्वल ठीक है से बोल सांग का थोड़ा आप तोई बात नहीं गफूर और उसके सपोर्टर्स को फसाने के लिए तुम्हारे पास कई रास्ते हैं या मैं जानता हूँ लेकिन ये एक वीज्वल एविडेंस है एक कॉपी मेरे पास है इसकी जरूरत पहले किसे पड़ेगी कोई नहीं जानता हूँ तैंक्स इसके लिए नहीं तो फिर किसी को जरा भी खबर नहीं हुए कि आप मेरे साथ हैं और आपने मुझे दोखा भी नहीं दिया यही आपकी खोबी है लाल सलाम काप्टन लाल सलाम